नमस्कार। राजभाषा पखवाड़ा पालन के शुभ अवसर पर आप सभी का स्वागत करती हूँ मैं सुस्मिता। हर साल इस अवसर पर SAIL RSP ने आयोजित करता है एक सुंदर सा कार्यक्रम KAVITA Kaliyan. इस साल भी वही KAVITA KALIYAAN-2023 आयोजित किया है RSP ने। यहाँ उपस्थित सभी महानुभाव कवियों को मेरी तरफ से और RSP की तरफ से ढेर सारी शुभेच्छा और शुभकामनाएं। हिंदी केवल हमारी राजभाषा नहीं बल्कि हमारी संवेदना है। जन जन की भाषा है हिंदी, भारत की आशा है हिंदी। जिसने पूरे देश को जोड़े रखा है वो मजबूत धागा है हिंदी। हिंदुस्तान की गौरव गाथा है हिंदी, एकता की अनुपम प्रथा है हिंदी। जिसके बिना हिंद थम जाए वैसी जीवन रेखा है हिंदी। जिसने काल को जीत लिया वैसी कालजयी भाषा है हिंदी। सरल शब्द में कहा जाए तो ऐसी जीवन की परिभाषा है हिंदी। राष्ट्र की भाषा है हिंदी, राजभाषा है हिंदी। भाषा पहले हम माँ से सीखते हैं, इसलिए तो हम इससे मातृभाषा कहते हैं। उसी माँ से शुरू करते हैं आज की पहली कविता। माँ तो जन्नत के फूल है, माँ तो जन्नत का फूल है, प्यार करना उसका उसूल है। दुनिया की मोहब्बत फिजूल है, माँ की हर दुआ कबूल है। ए इंसान, माँ को नाराज करना तेरी भूल है, माँ के कदमों की मिट्टी जन्नत की धूल है, माँ की कदमों की मिट्टी जन्नत की धूल है। मेरी तकलीफ में मुझसे ज़्यादा मेरी माँ ही रोई है, मेरी तकलीफ में मुझसे ज़्यादा मेरी माँ ही रोई है। खिला पिला के मुझको माँ मेरी कभी भूखे पेट भी सोई है। मेरी सुकून नींद के लिए कभी दिल की धड़कन भी खोई है, वो मेरी माँ ही है। तो इस भावनाओं के ऊपर चोट करती है ये कविता माँ का हृदय। कवि आर किरण, महाप्रबंधक आर एंड सी प्रयोगशाला RSP. बुलाना चाहूंगी कवि आर किरण को। कविता माँ का हृदय।
नमस्कार, मेरा नाम आर किरण है और मेरी कविता का शीर्षक है माँ का हृदय। ये माँ का बिना कोई शर्त अपने बच्चे के लिए प्रेम, उसके ऊपर लिखी गई कविता है। शुरू करता हूँ।
मृत्युशैया पर पुत्र पड़ा है, देश के शत्रुओं से लड़ते लड़ते यह गिर पड़ा है। सिरहाने बैठी है एक माँ आज अपने पुत्र के शीश पर रखकर अपना हाथ अश्रु भरे नेत्रों से पूछती है, वैद्य जी कैसे जिएगा मेरा पुत्र, इसका कोई उपाय बताएँ। वैद्य ने कहा, इसको दो पूरा विश्राम, ना हो कोई ध्वनि ना शोर, यही है इसका इलाज। माँ ने दरवाज़ा खिड़की बंद कर दिया और पुत्र को बिस्तर पर लिटा दिया। तभी मिट्ठू तोते की आवाज़ आई और माँ ने उसे उड़ा दिया। तभी भोलू कुत्ता भौंका, माँ ने उसे भगा दिया। तभी कानों में घड़ी की टिक टिक सुनाई पड़ी, माँ ने उसे भी तोड़कर फेंक दिया। सर्वत्र हो गई शांति, लेकिन जब माँ ने अपने हृदय की धक धक सुनी तो सोच में पड़ गई, क्या मेरे हृदय की धड़कन ही मेरे पुत्र की प्राण ले लेगी? यह सोचते सोचते वह पुत्र के पास लेट गई। कुछ समय बाद पुत्र ने आंखें खोली और बोला, माँ। पुत्र के शीश पर रखकर हाथ, माँ पड़ी थी होके निढाल। माँ के हृदय ने धड़कना बंद कर दिया था। आखिर माँ का हृदय जो था। धन्यवाद।
बहुत बढ़िया, आपकी कविता हमारे हृदय को छू गया। पुत्र को चैन की नींद सुलाने के लिए माँ के हृदय धड़कना भी बंद कर दिया। बहुत खूब, बहुत सुंदर कविता। चलिए आगे बढ़ते हैं। जल से उत्पन्न प्राणी जल ही जीवन है। जल से उत्पन्न प्राणी जल ही जीवन है। पानी बिन सब सुन जगत में यह अनुपम धन है। जल से अन्न पत्र फल पुष्पित सुंदर उपवन है। जल से उत्पन्न प्राणी जल ही जीवन है। पानी है जीवन की धार, जिससे जुड़ा है सबका संसार, खुशियां अपार। उसी जल के ऊपर आधारित कविता जल ही जीवन लेकर आ रहे हैं कवि दीपक गर्ग, प्रबंधक जल प्रबंधन RSP. बुलाना चाहूंगी कवि दीपक गर्ग को। कविता जल ही जीवन।
नमस्कार, मेरी कविता का शीर्षक है जल ही जीवन है। है नहीं यह स्रोत सिर्फ धरा पर जीवन धार की, रची गई अस्तित्व पे इसके ही नियति इस पूरे संसार की। आदि भी ये और अंत भी, आयुष्य का आधार यही, रखी गई प्राणों की नींव जिस पे है जल प्रकृति का वरदान वही, है जल प्रकृति का वरदान वही।
हर बूंद इसकी कुछ कहती है तुमसे, सुन लो जरा एक बार यहाँ, अब ना सुना तो जी पाओगे कैसे, फिर ना कहना अब जाएं कहाँ। तो पानी की बूंदें कहती हैं हमसे कि जीवन यह अंकुरित है मुझसे, अंकुरित मुझसे कण कण तुम्हारा, निर्वाह इस जग का होता है मुझसे, मैंने ही है मानवता को संवारा। तृष्णा तुम्हारी बुझती है मुझसे, मैं ही खेतों का सहारा, उद्योग तुम्हारे चलते हैं मुझसे, सोचो मुझ बिन हो कैसे गुजारा, सोचो मुझ बिन हो कैसे गुजारा। घर में तुम्हारे जो आता मैं, करो तुम मेरा सम्मान, यूं ही ना मुझे व्यर्थ बह जाने दो, करो तो ना ऐसा अपमान। पैसों से तोलकर ना देखो मुझको, पड़ेगा तुमको बड़ा महंगा। पैसों से तोलकर ना देखो मुझको, पड़ेगा तुमको बड़ा महंगा। ना कोई मोती ना सोना चांदी, इन सबसे बढ़कर है मोल मेरा। है ज़रूरत तुम सबको मेरी, मेरे बिन दुनिया ये अधूरी। है ज़रूरत तुम सबको मेरी, मेरे बिन दुनिया ये अधूरी। अधूरा है तुम्हारा आज और कल, अधूरा है तुम्हारा विकास निर्मल। तो उठो, जागो और पहचानो, मेरी ज़रूरत को तुम समझो। मुझे बचाने की अब तुम ठानो, जल ही जीवन है अब तो मानो, जल ही जीवन है अब तो मानो। धन्यवाद।
वास्तविक जल ही जीवन है अब तो मानो, उससे बचाने की अब तुम ठानो। महाशय जल प्रबंधन से जुड़े हैं, इसलिए तो ऐसी कविता पढ़े हैं। धन्यवाद कवि। बनते बिगड़ते हालातों का हिसाब है जिंदगी, बनते बिगड़ते हालातों का हिसाब है जिंदगी। हर रोज एक पन्ना जुड़ता है जिसमें वही एक किताब है जिंदगी। जिंदगी ढूंढ ही लेती है मकसद जीने का, जिंदगी ढूंढ ही लेती है मकसद जीने का। बस मकसदों को जिंदगी से दूर न करो। एक मकसद के फना होने तक दूसरे का इंतजार करो आहिस्ता आहिस्ता। दो पल की जिंदगी है, आज बचपन कल जवानी, परसों बुढ़ापा फिर खत्म कहानी है। दो पल की जिंदगी है। फिर क्यों थोड़ी सी नाराज है जिंदगी कवि से, चलिए सुनते हैं उन्हीं की जुबानी से। कविता जिंदगी, कवि शाम्स गजली, उप प्रबंधक एसपीपी RSP. बुलाना चाहूंगी कवि शाम्स गजली को। कविता जिंदगी।
आप सभी का धन्यवाद मुझे इस मंच पे बुलाने के लिए। तो मेरी आज कविता ज़िंदगी पे आधारित है, जैसा कि मैडम ने बताया। इसके बोल ऐसे शुरू होते हैं। थोड़ी दूर है पर तेरे पास है, थोड़ी दूर है पर तेरे पास है, ज़िंदगी थोड़ी सी, बस थोड़ी सी नाराज़ है। ना लगे मन कहीं, ना जागे भंवर से ही, मायूस थोड़ी बेज़ुबान है, थोड़ी चंचल पर बेमिसाल है, मेरी ज़िंदगी मुझसे थोड़ी सी नाराज़ है। झोंके हवा के फुसलाते नहीं, ना जाने बारिशें भी अब नहीं भिगाती। झोंके हवा के फुसलाते नहीं, ना जाने बारिशें भी अब इसे नहीं भिगाती। वो महक भी अब नामुराद है, उस स्वाद में भी अब ज़रा सी खटास है। सवालों की मेरी इमरती को चाशनी से जवाबों में उलझाती है, मेरी ज़िंदगी मुझसे थोड़ी सी नाराज़ है। क्यों ज़िंदगी मुझसे थोड़ी सी नाराज़ है? ना कल की याद में, ना आज की आग में, बेचैन हूँ मैं सुकून की तलाश में। मिलते हैं मुसाफिर कई, मिलते हैं मुसाफिर कई जो कहते हैं मेरे अपने हैं। मिलते हैं मुसाफिर कई जो कहते हैं मेरे अपने हैं, पर शायद अर्थी पर अभी भी मुझे उन कंधों के सपने हैं। थोड़ी दूर है पर तेरे पास है, ज़िंदगी थोड़ी सी, बस थोड़ी सी नाराज़ है। Thank you so much.
शायद अर्थी पर फिर भी मुझसे कंधों के सपने हैं। चमत्कार कविता, धन्यवाद कवि। उसी जिंदगी से जुड़ा और एक कविता, जहां शिक्षक बनकर जिंदगी ने दी शिक्षा, पाठ पढ़ाने से पहले खूब ली परीक्षा। जहां शिक्षक बनकर जिंदगी ने दी शिक्षा, पाठ पढ़ाने से पहले खूब ली परीक्षा। जो शिक्षक है और शिक्षा भी है, जो शिक्षक है और शिक्षा भी है, जिससे सीखते हुए हमें आगे बढ़ना भी है। तो चलिए सुनते हैं कविता शिक्षक, कवि विनय शर्मा, सामग्री प्रबंधन क्रय। कविता शिक्षक, कवि विनय शर्मा।
सभी उपस्थित कविजनों का स्वागत। और हिंदी दिवस बहुत अच्छी अच्छी सबने कविताएं सुनाई और बहुत अच्छा लगा मुझे कि ये मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि उड़ीसा प्रदेश में तो हिंदी भाषी हूँ, बट जो कविता सुनाई सर ने बहुत ही मार्मिक, माँ के ऊपर, ज़िंदगी पे, जल के ऊपर बहुत ही अच्छी कविता सुनाई। तो मैं भी छोटा मोटा कुछ लिखता हूँ, तो उसी में मेरा कहना है कि ज़िंदगी जो लाइफ है, इनने बोला, हर कहीं हम लोग सीखते रहते हैं, टीचर से, स्कूल से, दोस्त से, बॉस से, जूनियर से, बट जो हमेशा हमको सिखाती और बिना कुछ लिए दिए हमेशा सिखाती रहती, वो हमारी ज़िंदगी है। तो सबसे बड़ा शिक्षक अगर कोई है हमारे जीवन में तो वो ज़िंदगी है। तो ध्यान दीजिएगा, उसी में कुछ है कि पाठ पढ़ाए सभी बाद में, पाठ पढ़ाए सभी बाद में पहले खूब परीक्षा ली। नमन तुझे है आज ज़िंदगी तूने क्या कम शिक्षा दी। अपनी कोरी करतूतों पे खुश हूँ और शर्मिंदा हूँ। नमन तुझे है आज ज़िंदगी तेरे कारण ज़िंदा हूँ। मैं चला रुका और दौड़ा भी, गिरकर उठने की रही ललक। मैं जीता हारा फिर जीता, सब तेरे थे अनमोल सबक। ठोकर से चलना सिखलाया, हंसा रुलाया रखा मौन। नमन तुझे है आज ज़िंदगी तुझसे बढ़कर शिक्षक कौन। धन्यवाद।
अति सुंदर शिक्षणीय कविता। हंसाने से पहले रुलाया ओ, हंसाने से पहले रुलाया ओ, खड़ा होने से पहले गिराया ओ। हो कहानी जो भी अंजाम मीठा ही हो, हो कहानी जो भी अंजाम मीठा ही हो। बहुत धन्यवाद कवि, बहुत सुंदर कविता शिक्षक। नारी अब अबला नहीं, नारी अब अबला नहीं, सबला कहलाती है। चूल्हा चौकी छोड़ अंतरिक्ष में तिरंगा लहराती है। नारी अब अबला नहीं सबला कहलाती है, चूल्हा चौकी छोड़ अब अंतरिक्ष में तिरंगा लहराती है। मैं अब दुर्गा चंडी काली हूँ, नहीं अबला में योद्धा मर्दानी हूँ। मैं अब दुर्गा चंडी काली हूँ, नहीं अबला में योद्धा मर्दानी हूँ। ना अबला हूँ ना मैं बेचारी हूँ, मैं आज की युग की नारी हूँ। ना अबला हूँ ना मैं बेचारी हूँ, मैं आज की युग की नारी हूँ। कम मुझे आप मत आंको, कम मुझे आप मत आंको, मैं इस सारी दुनिया पर भारी हूँ। रहा मेरी मान का तिरस्कार फिर क्यों, रहा मेरी मान का तिरस्कार फिर क्यों। चलिए सुनते हैं कविता मेरी मान का तिरस्कार कवि पुष्पा सिंह से, वरिष्ठ कार्य सहायक कार्मिक चिकित्सा विभाग RSP. कवि पुष्पा सिंह, कविता मेरी मान का तिरस्कार।
और सभी को मेरा नमस्कार। मेरी कविता का शीर्षक है मेरी मान का तिरस्कार। आ, शायद मेरे अंदर कुछ आक्रोश है जिसे मैं शब्दों में बयां करना चाहती हूँ। तो मेरी कविता की पंक्तियाँ कुछ इस प्रकार से हैं। अबला नहीं ज्वाला हूँ मैं, रणभूमि में कौशल दिखाती सबला हूँ मैं। सम्मान और सुरक्षा है मेरा अधिकार, फिर क्यों हो रहा है इस संसार में मेरी मान का तिरस्कार। जिस देश में होती है लैंगिक समानता की बातें, वहीं असम में क्यों कट रही निर्वस्त्र मेरी काली रातें। उच्च पद पर मैं विराजमान अगर हूँ व्यक्ति विशेष, फिर क्यों टुकड़ों में मिल रही जंगलों से मेरे अवशेष। हर क्षेत्र में लहराया मैंने भी है जीत का परचम, फिर क्यों है मेरी आबरू तार तार, क्यों है मेरे रूप पे लाखों जख्म।
बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ क्या सिर्फ है कागजी बातें? मेरी सुरक्षा कौन करे जब रिश्तों के भी कच्चे हैं धागे। माना अखबार की सुर्खियों में मेरा ही है प्रचार, माना अखबार की सुर्खियों में मेरा ही है प्रचार, पर मेरी विजय गाथा नहीं। खबरों में है एक नारी हुई क्रूरता का शिकार। समानता नहीं सुरक्षा की है मेरी गुहार, मत भूलो मेरी किलकारियों से है घर में खुशियों की फुहार। मैं हूँ पिता का स्वाभिमान, मेरे मान से ही होगा देश का सम्मान। मत भूलो कि मेरी किलकारियों से है घर में खुशियों की फुहार। मैं हूँ पिता का स्वाभिमान, मेरी मान से ही बढ़ेगा देश का सम्मान। बेखौफ राह चल सकूँ बने कुछ ऐसा संविधान। मनुष्य रूपी राक्षस का जाने कब होगा संहार। इस कलयुग में मेरी लाज बचाने जाने कृष्ण कब लेंगे अवतार। सम्मान और सुरक्षा है मेरा अधिकार, फिर क्यों हो रहा संसार में मेरी मान का तिरस्कार। फिर क्यों हो रहा संसार में मेरी मान का तिरस्कार। धन्यवाद।
बहुत जल्द ही कृष्ण लेंगे अवतार, इस मनुष्य रूपी राक्षस का होगा संहार। बहुत जल्द ही आपका मान का तिरस्कार और नहीं होगा। बहुत बहुत धन्यवाद कवि, बहुत सुंदर कविता। पहला एकीकृत इस्पात कारखाना राउरकेला लौह इस्पात संयंत्र की स्थापना। पहला एकीकृत इस्पात कारखाना राउरकेला लौह इस्पात संयंत्र की स्थापना। मैं हूँ RSP, मैं हूँ RSP, मेरा इतिहास है महान, अनोखा मेरा परिचय, मैं हूँ देश की शान। भारत की प्रगति हो या हो चंद्रयान, हर जगह है मेरा योगदान। मैं हूँ राउरकेला इस्पातपुरी की जान, मैं हूँ भारत माता का सम्मान। चलिए सुनते हैं RSP की कहानी, कवि खुशबू मिश्र की जुबानी। कविता मैं हूँ RSP, कवि खुशबू मिश्र, प्रबंधक are and सी प्रयोगशाला RSP.
नमस्ते, मेरी कविता का शीर्षक है मैं हूँ RSP. और RSP कितने अलग अलग तरीके से केवल इस्पात बनाने के तरीके से ही नहीं, कितने अलग अलग तरीके से समाज को और देश को दे रहा है और किस तरीके से RSP हमारे देश की शान है, ये इस कविता के द्वारा कहने का प्रयास किया गया है। तो शुरू करती हूँ। मैं भारत का पहला एकीकृत इस्पात संयंत्र हूँ। पंडित नेहरू ने रखी मेरी नींव, रोज़गार मिला उसे जो कोई भी आया मेरे द्वार पर जीव। देश के जन जन ने मेरी प्रतिभा के लिए किया मुझे सलाम। फिर एक दिन आए मुझे मिलने राष्ट्रपति अब्दुल कलाम। खड़ी की मैंने अपनी नई मिल, न्यू प्लेट मिल, जिसके आधुनिक तकनीक देखकर प्रधानमंत्री मोदी जी भी गए खिल। देश के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री भी करते हैं मेरा सम्मान। RSP हूँ मैं, मैं हूँ देश की शान।
इस्पात बनाने की तकनीक में नए बदलाव ला रहा हूँ। लेवल दो तकनीक से भी आगे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ला रहा हूँ। औद्योगिक क्रांति चार ला रहा हूँ, कदम कदम बढ़ा रहा हूँ। मिलियन टन एक्सपेंशन मॉडर्नाइजेशन से भी आगे जा रहा हूँ। हॉट ट्रिप मिल दो, कास्टर फोर के बाद अब सी आर एम दो लाने की सोच रहा हूँ। प्रगति के पथ पर चल रहा हूँ, कदम कदम बढ़ा रहा हूँ। A P I, D M R, H S F Q जैसे ग्रेड का इस्पात बना रहा हूँ मैं। इस सब में मेरी बेटियाँ सबसे आगे रही हैं। ऑपरेटर, मैनेजर, सी जी एम सभी का कार्यभार संभाल रही हैं। उन्हें अपने घर के गर्म जगह में भी काम करा रहा हूँ मैं। अपने घर की नारियों को आगे बढ़ते हुए प्रत्यक्ष देख रहा हूँ मैं। सशक्त नारी ही है भारत के विश्व शक्ति बनने का मंत्र। गर्व है मुझे अपनी बेटियों पर। मैं हूँ राउरकेला इस्पात संयंत्र। जो भी नया कर्मी मेरे पास आता है, सर्वप्रथम एच आर डी सी जाता है, प्रवेश प्रशिक्षण पाता है, मेरे लिए तराशा जाता है। जो हो जाए कोई बीमार वो जाता है ओ एच एस सी, अपनी दवा और आराम वहाँ पाता है, तुरंत ठीक हो जाता है। पर्यावरण को भी संभालने में मैं ले रहा हूँ भाग, उसके लिए मेरे पास है पर्यावरण विभाग। मैं तो प्रतिदिन ज्वलनशील गैस से काम करता हूँ, जो लग जाए कहीं आग तो आग बुझाने आता है मेरा अग्नि विभाग। मैं हूँ RSP, मैं हर दिशा से अपने कर्मी मित्रों का ध्यान रखता हूँ। भारत की प्रगति में हाथ बटा रहा हूँ, इस्पात बनाता हूँ, करता हूँ सी एस आर, अपने उत्पादन के साथ करता हूँ जनजीवन से प्यार, सड़क बनवाता हूँ, लाता हूँ पानी का जरिया, हॉकी भी खिलाता हूँ, देता हूँ प्रतिभावान लोगों को रोजगार का जरिया। बड़े प्रेम से सबने मुझे अपनाया और प्यारा RSP नाम दिलाया। चंद्रयान हो या हो भारत की पनडुब्बी, हर जगह है मेरा योगदान। प्रतिदिन तरह तरह के इस्पात तैयार करना है मेरी शान। सभी काम करते हुए रखता हूँ मैं अपने कर्मी मित्रों का ध्यान। RSP नाम है मेरा, मैं हूँ भारत का सम्मान। धन्यवाद।
मैं हूँ RSP चौंसठ साल की, आता हूँ काम में सारी दुनिया की। बहुत बढ़िया कविता खुशबू जी, दिल से बधाई। यहीं पर खत्म होता है हमारा KAVITA KALIYAAN-2023 कार्यक्रम। साख से पत्ता गिरा जब आखिरी, साख से पत्ता गिरा जब आखिरी, कुछ लोग कहकर चल दिए कि सजर बूढ़ा हो चला है। साख से पत्ता गिरा जब आखिरी, कुछ लोग कहकर चल दिए कि सजर बूढ़ा हो चला है। मुस्कुराकर मौसमों की ऋतु बदलती कह गई, ये अंत ही आरंभ है, ये अंत ही आरंभ है। सभी को फिर से अभिनंदन और शुभेच्छा ज्ञापन करते हुए मैं सुस्मिता विदाई लेती हूँ। नमस्कार।